जम्मू कश्मीर में आठ जवानों की शहादत के बाद सुरक्षा बलों ने आतंकियों के खिलाफ बड़े ऑपरेशन की शुरुआत की है। पिछले कई घंटों तक चले सर्च ऑपरेशन के बाद पुलवामा के बेगपोरा इलाके में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें सेना ने हिजबुल मुजाहिदीन के टॉप कमांडर को घेर लिया, जबकि एक आतंकी यहाँ पर ढेर हुआ और साथ ही दक्षिण कश्मीर के कुछ इलाकों में इंटरनेट सेवा को भी बंद कर दिया गया है। मौके पर सुरक्षा बलों की अतिरिक्त टीम भी पहुँची और आसपास के इलाके को पूरी तरीके से घेर लिया गया है। सूत्रों के अनुसार दो से तीन आतंकवादियों के फंसे होने की यहाँ पर आशंका है, जिसमें हिजबुल कमांडर रियाज नायकू भी शामिल हैं।